नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash edutech में। गाइस यूपी scholarship 2020-21 क्या 30 तारीख तक आ जाएगी आप सभी की छात्रवृत्ति? क्योंकि समाज कल्याण विभाग की तरफ से बड़ी जानकारी सामने निकल कर आई है। जी हाँ गाइस, आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं और सभी के लिए राहत की खबर है यार। आप सभी बिल्कुल टेंशन ना लो, एकदम चिल करो, इंजॉय करो, रिलैक्स हो जाओ, क्योंकि तीस तक क्या आप सभी की scholarship आ जाएगी, क्या कुछ अपडेट है, सारी चीज़ों को वीडियो के अंदर कवर करूंगा, ए टू जेड बताऊंगा डिटेल वे में। देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। साथ ही डीएलएड और सेकंड इंस्टॉलमेंट के लिए अपडेट है। थोड़ा सा इधर चार पाँच दिन बाद डीएलएड और सेकंड इंस्टॉलमेंट वालों पे मैं कोई अपडेट लेकर आया हूँ तो भाई भाई सब लोग बने रहना, वीडियो को कंप्लीट देख लेना फिर जाना। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सोचो समझो मत और अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो, वीडियो को सारे फ्रेंड्स के पास शेयर कर दो, वीडियो को अभी लाइक करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सभी को ये जान लेना ज़रूरी है कि 30 तारीख तक क्या आ जाएगी। देखो भाई, कोई गारंटी नहीं है कि 30 तारीख तक आ जाएगी, क्योंकि 29 को आप सभी का इलेक्शन खत्म हो रहा है पूरे यूपी का। और गाइज ऐसे में क्या हो रहा है कि समाज कल्याण विभाग के अधिकारी साफ साफ कह रहे हैं भाई इलेक्शन के बाद आएगा, I mean to से उनतीस के बाद ही आएगा scholarship. तो आपको यहाँ पे धैर्य रखने की ज़रूरत है और उम्मीद है कि आप सभी का scholarship उनतीस तारीख के बाद से एक बार फिर से तेज़ी से आना शुरू होगा। इस बार एकदम सॉलिड और कंफर्म न्यूज़ अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ गाइस, क्योंकि दोपहर में जब मेरी बातचीत हुई तो उन्होंने साफ साफ इस बात की पुष्टि की कि देखो अब बीच में नहीं आने वाली है, न कल आएगी न परसों आएगी, अब डायरेक्ट उनतीस के बाद ही scholarship आएगी। अगर कल परसों आएगी तो आपको वीडियो के माध्यम से मैं ज़रूर बता दूंगा। ये अपडेट हो गई। दूसरा आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं भाई, देखो स्टेटस में आप सभी के we are sorry करके आ रहा है लिखकर, जैसे आप स्टेटस को खोलते हैं तो गाइज परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, टेक्निकली काम चल रहा है और एक दो दिन में अपडेट हो जाएगा। उम्मीद है कि तीस तारीख तक आपका जो स्टेटस है वो अपडेट हो जाएगा। तो आप सभी के जहन में ये सवाल ज़रूर होगा कि क्या scholarship कब तक आएगी, कोई वैसे लास्ट डेट तो नहीं है, लेकिन तब पर भी आप लोग को लग रहा होगा कब तक, दस मई पंद्रह मई, तो देखिए कब तक आना होगा ये तो scholarship जब आना शुरू होगा तब क्लियरिफाई हो पाएगा, पता चलेगा। इस चीज़ को समझ लो भाई। डीएलएड वालों, थोड़ा सा आपके लिए दुख खबरी ये है कि हो सके तो अब आपकी scholarship इसलिए ना आए, आप लोगों के जहन में सवाल ज़रूर होगा कि भाई डीएलएड वाले कह रहे थे कि नाइनटीन ट्वेंटी बैच का कब आएगा, एटीन नाइनटीन बैच का कब आएगा। मेरे भाई कम चांस है, क्लियर जो है भाई बता दे रहा हूँ। और उसके बाद हाँ आ सकता है इलेक्शन के बाद अगर कोई बजट पास हुआ तब तब के केस में मैं बात बता रहा हूँ। सेकंड इंस्टॉलमेंट जनरल कैटेगरी का आएगा, क्योंकि अभी सेकंड इंस्टॉलमेंट उन छात्रों का आएगा जिन छात्रों का स्टेट की तरफ से फंड पहला दिया गया था और डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया गया था। ये कुछ माजरा रहने वाले, समझ लो भाई ध्यान से, जो चीज़ें बता रहा हूँ ना बहुत ही सॉलिड चीज़ें बता रहा हूँ। और ये हाल कुछ रहने वाला। सेकंड इंस्टॉलमेंट आएगा क्योंकि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कई छात्रों का बहुत ही कम आया है, फीस का पाँच परसेंट या दस परसेंट ही scholarship आया है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के तौर पे। तो ऐसे केस में सेकंड इंस्टॉलमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भाई ये डीएलएड का बात हो गया, ये हो गया सेकंड इंस्टॉलमेंट का। एससी वालों के लिए भी राहत की खबर नहीं है क्योंकि अब उनकी भी scholarship आने की चांसेस कम है, बजट पास हुआ तभी आएगा। देखो भाई जो है रियल है, मैं फैक्ट बता दे रहा हूँ, आप सभी को अच्छा भी लग सकता है ख़राब भी लग सकता है, लेकिन जो जेन्युइन न्यूज़ है वही आपको मैं बता रहा हूँ।
यहाँ तक बातें हो गई। देखिए, जो भी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, मैंने एक वीडियो अपलोड किया है दोपहर में, जिसमें यूनिवर्सिटी के प्रमोशन को लेकर मैंने बात बताई है। अगर अभी तक नहीं देखा है तो कम्युनिटी टैब में जाकर उस वीडियो को तुरंत देख लो, पहला वीडियो होगा। और बाकी का गाइज यार यहाँ पे देखेंगे ये कुछ अपडेट था, तो सोचा कि मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता दूँ। देखो भाई, आपका जो scholarship है एकदम श्योर एंड सर्टेन मान के चलिए उनतीस तारीख के बाद से ही आएगा, और आएगा ज़रूर आएगा, इस बात को आप समझ लीजिए, ज़रूर आएगा। और साथ ही बजट भी है। और जिन छात्रों की मैंने बात की है, एस सी कैटेगरी के डी एल एड की या फिर सेकंड इंस्टॉलमेंट की, या इधर आप कोई भी प्रोफेशनल कोर्स के छात्र हो, below fifty five percent no chance मेरे भाई, अब नहीं आने का कोई भी चांस नहीं है। लेकिन हाँ, बी ए हो गया, एम ए हो गया, उन लोग का आएगा, नॉन प्रोफेशनल कोर्स का आएगा। प्रोफेशनल कोर्स जैसे B pharma, B tech, B Ed, इन छात्रों का, एम बी ए, इन छात्रों का पचपन परसेंट के नीचे है तो भाई मेरे नहीं आने वाला scholarship. देखो वीडियो दो भी तीन चार मिनट का हो, वीडियो को कंप्लीट वॉच किए ना, काम की होगी अपडेट आप सभी को पता होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने छः टॉपिक्स पे बात किया है, छः के छः इंपॉर्टेंट हैं, तो आप सभी बखूबी इन चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। तो चलिए गाइस, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपके लिए एक भी परसेंट यूजफुल हो तो वीडियो को अभी लाइक करके थंब अप रेस कर दो, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार अपने सारे फ्रेंड्स के पास शेयर कर दो। डी एल एड वाले स्पेशली यार इस वीडियो को फैला दो, आग की तरह लगा दो इस वीडियो में। और गाइज इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। बाकी का चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अभी हिट कर दो। तो गाइज जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर। क्योंकि कोविड का केस दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए और मास्क और सैनिटाइज़र का प्रॉपर यूज़ कीजिए।